नमस्कार नाधी टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ चाया शर्मा पुलेटन की शिर्वाद सबसे पहले बड़ी खबर से करेंगे तो इस वक्त की जो बड़ी खबर मिल रही है भुपाल से पर्यावरन मंत्री हरदीब सिंग डंग का बयान आया है पर्यावरन मंत्री हरदीब सिंग डंग नए नबेले मंत्री चुनोंने बयान दिया है प्रदेश विकास के रास्ते पर आगे बड़े यही हमारा थैया है नफ्करने उज्जा पर्यावरन के श्वेतर में काम हो इसका खास ध्यान रखा जाएगा यह कहना है मंत्री हरदीब सिंग डंग का तो प्रदेश को विकास के रास्ते पर आगे बड़ाने की बात स्वासर अप्चुनाव में कॉंग्रेस किसी तरह की चुनोती नहीं है यह भी एक बयान उन्होंने दिया है तो सीम शिवराज के विकास कार्यों बीजेपी संक्ठन के महनत से मैं उप्चुनाव में चीत दर्ज करूँगा हरदीब सिंग डंग कॉंग्रस छोड़कर बीजेपी में श्रामिल हुए अपने विधाई के पत से सिफ़ा दिया और अब बीजेपी में बीजेपी सरकार में क्यावलेट मंत्री बनाए गाए है नवकरने उजा परेवरन के शेतर में काम हो उसका हाज ध्यान रखूगा यह बयान उनकी तरफ से दिया क्या है तो यह बड़ी कबर इस वक्त की आपको भपाल से बता रहे है जहां हरदीब सिंडंग जिन्होंने बभाग पटवारी के बाद अपनी बाद मीडिया के सामने रखे और यह बयान दिया है कि प्रदेश का विकास करना ही मुख्यध है झाले है